प्लास का टोपिक है वह है डिफ्रेंसिबिटी जो इससे हमारी पहले की जो प्लास है उसमें हमने क्या पड़ी ती कंटिविटी अगर किसी ने नहीं पड़ी है तो सबसे पहले हमारी पहले की सब्सक्राइब आज हम डिफ्रेटी क्या होती है इसका आपने थोड़ा साथ डिफ्रेंशेशन जो है डेरिवेटिव आपने 11 क्लास में भी पढ़ाता तुम्हां पर बेसिक डिफ्रेंशेशन तो उसी को हम आगे बढ़ाते हैं तो देखें एक क किस फेलिटी क्या होती है उसकी डायर से कि इस मत तक है एक को अएक एफ एसबी मंचन ऑर रीयल संप्शन हम और धील लेड कि कि आई याएक हो deal कि से बॉल के जिसका डोमें और रेंज हमारी रिल लंबार्टी है मैंने आपको पहले भी बजाया था कि हमारे यहां पर सभी फंक्षन स्रीयल ciao favorite function को फंक्षन के डोमेन और रेंस डोनों ही रियल नंबर होती है work और से लेकलब एनिकिंट देन एनी पॉइंट सी ब्लोंग स्टू दो में ओफ एक फंक्शन है जो हमारा डो में एफ जो फंक्शन की डो में है उससे हमने एक पॉइंट लिया तब हम कहेंगे दैन एफ-एक्स कि एज कि सेट टू बी कि डिफ्रेंशियवल देन एफ-एक्सी सेट वी डिफ्रेंशियवल फंक्शन और डैरियवल और डैरियवल कि एट एक्स इपल डो कि कोई फंक्शन है हमारे पास रिएल फंक्शन है एक पॉइंट सी है जो में इसकी डो मेंस उठाया है दैन एफ-एक्स is set to be differentiable or derivable if यह function हमारा differentiable होगा derivable होगा at x is equal to c if and only if limit x tends to c fx minus fc upon x minus c is exist दिहां से देहना कोई भी function हमारा differentiable का होगा जब यह limit हमारी exist करेगी और हमने 11 बढ़ाता लिमीट का बेग्जिस्ट करती है जब left hand limit और right hand limit हमारी equal होती है उसके बारे में बाद में डिसकुस करेंगे पहले अब यह देखिए कोई function हमारे पास एक point c है हमारे पास domain domain की किसी भी point पर अगर function differentiable है तो यह limit exist करेगी लिमीट एक स्टेंस टू जीरो एफ सी माइनस एफ एस माइनस एफ सी इस एंड फाइनाइट यह कैसी लिमीट होगी हमारी यह लिमीट हमारे पास होगी फाइनाइटले लिमीट तो अब हम इसको जो बोलते हैं हमारे पास then लिमीट इस कॉर्ड इस लिमीट इस कॉर्ड यह दो हमारी लिमीट है हम इसको बोलते हैं डेरिवेटिव दा डेरिवेटिव और डिफरेंटिएस और डिफ्रेंटिशेंट ओफ एफ मारे लिमीट होती है इसे ही हम डिफ्रेंशेशन बोलते हैं फंक्शन का सी पॉइंट पर तो इसे हम लिखते हैं इसको हम ऐसे भी लिखते हैं इसको लिखें तो एफ डैस एक्स इक्वल टू लिमिट एक्टेंस टू जीरो एक्स प्लस एच माइनस एफ एक्स अपॉन एच इसको हम ऐसे भी लिखते हैं यह तो पॉइंट सी पर हुई और यह किसी भी पॉइंट पर वी इसमें हम सी पूट करेंगे तो इसी के एक्वल तो ऐसे भी लिख सकता हूँ लिमिट एच टेंस टू जीरो एफ सी प्लस एच माइनस एफ सी अपॉन एच यह तीनो एक ही बात है यह जन्रल फॉर्मॉला हो गया यह पर्ट किसी पॉइंट पर अगर आपको फंक्शन का डिफ्रेंशेशन निकालना हो तो इसे जो एफ डैस है हमारे पास इसे मोलता है इस डिफ्रेंशेशन अ हो मैं ऑफ फी इसको हम डियुए डियुएक्स से भी डिनोट करते हैं मत्तों एफ डैस एक्स को हम डियुए डियुएक्स भी बोलते हैं और इसे हम y' से भी denote करती है तो यह हमारे function की differentability की definition है कोई भी function differentiable होगा किसी भी point पर अगर f'c is equal to limit x tends to c fx minus fc upon x minus c मैंने हम पर एक word लिखा है limit exist function की जो limit है वो exist करेगी तो इसको मैं अभी discuss करता हूँ पहले आप वीडियो को पोस्ट करके इसे note करिए मैंने एक word लिखा था पहले f'c is equal to limit x tends to c fx minus fc upon x minus c exist किसी function की limit exist करेगी अगर ये function differentiable होगा at x is equal to c तो हमें कैसे पता जलेगा कि ये exist करती है या नहीं करती है limits में हम निकालते थे left hand limit and right hand limit यहां पर हम निकालते हैं left hand derivative and right hand derivative तर अब आप सुनिए right hand derivative और left hand derivative चाहुते हैं पहले पहले तो में आपको definition आप फोर्मा निकता हूं उसके बाद में यहां पर explain करूंगा देखिए सबसे पहले हम निकालते हैं किसी भी point पर हमें check करना है कि function differentiable है या नहीं है तो हमें दो चीज निकालनी होती है हमें left hand derivative and right hand derivative उस point पर जिस point पर हमें difference ability चेक करनी है तो देखिए left hand derivative इसको हम बोलते हैं LHD left hand derivative short में हम इसे बोलते हैं LHD B इसका meaning है LF-C limit h tends to zero fc minus h minus fc upon minus h उसके बाद हम निकालते हैं right hand derivative derivative L किसे हम बोलते हैं short में RHD किसे हम लिखते हैं R F-C R means right hand derivative at the point C इसका फॉर्मूला होता है limit h tends to zero fc plus h minus fc upon h तो फसका दूए्ट वहईक का दूए्ट भूंचिशन यूख का थादोशन स्टीड और दूशन खॉछन यूशन धूचंशन यूशन ध का ऋभिए इस इपल तो सी इफ है एलेट इपल टू आरेच भी अगर लेफ्ट हैं डेरिवेटिव और राइट हैं डेरिवेटिव दोनों आपस में इकवल आते हैं तो फंक्शन को बोलते हैं कि वो फंक्शन डिफ्राइशे वले मतलब उसका डिफ्रेंजेशन हो सकता है कि अभी लेफ्ट हैं डेरिवेटिव राइट हैं डेरिवेटिव का मीनिंग क्या है अब आप यहां पर मीनिंग देखिए इसकी माली जी यह एक हमारे पास कोई कर्व है को चोटा मतलेते हैं यह हमारे पास एक पॉइंट शी पर यह तो वैल्यू है हमारे पास यह हमारे पास एफसी थोड़ा सा डिफ्रेंट छोड़कर के मिन्स एच लेंग छोड़कर के हमने एक पॉइंट लिया यहां पर सी प्लस एच तो सी प्लस एच पर जो हमारी वैल्यू होगी फंक्शन की वह होगी एफ सी प्लस एच तो ये है हमारे पास एक point A, एक point B इस A point के coordinate क्या होंगे इसका X coordinate तो है हमारे पास C और इसका Y coordinate हमारे पास है FC ऐसे ही हमारे पास B point है इसका जो X coordinate है वो C plus H और जो इसका Y coordinate है वो है FC plus H अब यहां से देखना अगर मैं इसको मिला देता हूँ A, B तो हमने 11th class में पढ़ा था slope of code A, B इस A, B code का slope क्या आएगा Y2 minus Y1 upon X2 minus X1 It means Y2 F C plus S और Y1 हमारे पास है FC यह हो गया Y2 X2 Y2 X1 Y1 upon यह हमारे पास हुआ C plus H minus C C से C हमारे पास केंजी रोगया अब यहाप वीडियो को पोज़ करके नोट करिए आगी चलते हैं फिल तो जो slope of A, B आया हमारे पास slope of code A, B यह हमारे पास आया FC plus H minus FC upon X अब यहां से देखना कि अगर हम यह एच जो डिफ्रेंस है दोनों पॉइंट के बीच का अगर हम इसको बिल्कुल यहां मिला दें तो यह slope जो है कि यहां पर आज़ेंगे it means अगर यह एच means दोनों पॉइंट लगबग एक दूसरे के ऊपर कोन साइड कर जाएं तो यह जो हमारा जो हमारे पास यह code है यह tangent बन जाएंगी add the point A तो यह जो बनेगा हमारे पास इसे हम बोलते है right hand derivative यह means point के right से अब हम इसके left में आएंगे मतलब यह ही h difference अगर मैं यहां लेता हूँ तो यह हो जाएगा c minus h और इस point को अगर यहां पर मिलाएं तो इसे हम लेते हैं c नाम तो इसके जो coordinate आएंगे हमारे पास c point के coordinate कि आएंगे c minus h और fc minus h तो इसको मिला दी दिया तो यहां पर हम स्लोप निकालेगे अगर इस लोप और के सी जहां से देखना चारा फोर्मुला होगे लगे गा वाइटू माइनस वाइवन अपोर एक्स्टू माइनस एक्सवन तो यह तुम्हारे पास कितना आएगा अपोन c minus h minus c c c c cancel हो गया अब अगर मैं यह limit अगर हम इस डिस्टैंस को बिल्कुल जीरो कर दें इस दोनों पॉइंट को आपस में कोन साइट गरा दें एच्टैंस को जीरो करने है कि हमकर दें यह तो यह आपका दो टानगा है यह हमारे पास क्रॉइंट के पर यह जो कोड है हमारी पोइंट फेंट बलकुल जीरो कर दें तो इसे ही हम बोलते हैं tangent slope A इसे ही हम क्या बोलते हैं RHB जयने कर right hand derivative और इसे हम बोलते हैं left hand derivative और ये क्याएगा हमारे पास slope of tangent at A अब यह भी slope of tangent at A और यह भी slope of tangent at A किसी भी point पर सिर्फ एक ही tangent होता है किसी भी पॉइंट पर सिर्फ एक ही टेंजेंट होता है इट मींज दो स्लोप किसी भी एक टेंजेंट के नहीं आ सकते तो इसका मतलब यह हुआ कि दोनों आपस में क्या होंगी इपल होंगी Therefore, LHD इपल डू रहेच्ट तो यहां किलि養 है कि Left hand derivative और Right hand derivative दोनों आपस में कैसे होंगे Equal होंगे Equal क्यू होंगे तो कि दोनों ही इस एक पॉइंट पर टेंजेंट की स्लोप है और किसी भी पॉइंट पर सिर्फ एक ही टेंजेंट पोसीबल है है तो इसका मतलब यह हुगा कि दोनों टेंजेंट आपस में दोनों सुलोप आपस में इक्वल आएंगे तो एलसी इक्वल टू और सब्सक्राइब आपको बताता हूं कि डिफ्रेंशेशन क्या होता है अब यहां पर देखिए नोट दिख्वाता हूं मैं आपको इस अब इस तो आपको इस को बिफ्रेंशेशनय है व्वंसे प्रफेंशन अपे आपको जान क्या है अब यह शुग अग्जाज्या है अगर आपको ओ सुग शुग अग्रा इस छे और आप वी फंक्षन का दिफ्रेंशेट निकालते हो लिए प्रक्राफ पर तो फूस्पोंट पर उसकर की तो टेंजेंट होगी जो ऊसका स्लोप और किसी को करते हूं मेंने कि सी यह कि मैं इसको ऐसेすकों सुन पर है संसेट करता हूं अगर से यह कारव है और मैं इसको इस पॉइंट पर डिफ्रेंशियेट करता हूं तो यह तो जब भी कभी हमें प्रूफ करना हो कि पूफ यह तो आपको सिर्फ क्या करना है आपको लेफ्ट हैं डेरिवेटिव निकालना है इस वाले पॉर्पुले से राइड हैं डेरिवेटिव निकालना है अगर दोनों आपस में एक पल आती है तो फंक्शन इस डिफ्रेंशियेबल एक डेट पॉइंट इस पॉइंट करते हैं तो अभी हम इसे कुश्चन के कुश्चन स्टार्ट करने से पहले हम एक थ्यूर्ण किसस कर लेते हैं इसका प्रूफ देखते हैं सिंस एफ एफ एज डिफ्रेंशियेबल डिफ्रेंशियेबल एक एक डिफ्रेंशियेबल होता है तो एफ डैस सी मतलब लिमिट एक्स टैंस टू जीरो एफ एक्स माइनस एफ सी अपॉन एक्स माइनस सी किसके एकवल होता है एफ डैस सी के एकवल होता है जी हमें फंक्शन को प्रूफ करना है कि वह कंटीनियूस है तो कंटीनिटी पे जाईए कि अगर कोई फंक्शन कंटीनियूस होता है एफ एक्स है एक्स एस इस टो लिमिट एक्स टेंट्स की एक्स करती है वह उस फंक्शन की वैली के इकवल होती है यह तो इस हमें यह प्रूफ करके दिखाना है चलो देखें प्रूफ करके अच्छा fx को क्या मैं लिख सकता हूं मैंने fc माइनस कर दिया और fc हमने प्लस कर दिया जहां तक मैं समझता हूं कोई प्लॉलम नहीं है प्लस किया है तो माइनस की कर दिया अब आप देखिए इसमें हमने x-c से multiply की और x-c से हमने divide कर दिया और प्लस fc यहां तक मैं समझता हूं कोई प्रॉलम नहीं होगी x-c से लिमिट को ब्लॉलम नहीं है यहां पर हम लिमिट को डिए कर देते हैं लिमिट x-c सी यह तो लिमिट हर जगा बोग्रेट हो जाएए है हमारे पास कि लिमिट x-c सी कि एफ एस माइनस fc अपोल एक्स माइनस सी बल्लिप्लाइब लिमिट एक्स टेंस तूसी एक्स माइनस सी प्लस लिमिट एक्स टेंस टूसी एफ सी अब यहां पर देखिए कि अब यहां करके पूंप इसको कि जांचे देखिए लिमिट एक्स्टेंस टूसी एफ एक्स इसकी वैल्यू क्या है हमारे पास यह वैल्यू हमारे पास है इसके प्लेश पर हम फिक देंगे एक्स टूसी एक्स अलसी यहां पर हम लिमिट यालेखिए । सी माइनस से और लिमिट एक्स टेंस टूजी एफ सी एफ सी कॉंस्टेंट है इसमें यहां पर एक्स नहीं है तो यह वैलू कहीं पूट रही होगा सिंपल कैवेगी हमारे पास फसी तो यह हमारे पास आया एफ डैस सी इंटू जीरो क्लस एफ सी तो यह हो गया जीरो प्लस एफ सी इड मेंस लिमिट एक्स टेंस टू सी एफ एक्स इस इपल टू तो यहां से क्लिया है कि जो फंक्शन इसका मतलब आखीए डिफ्रेंटिपरशेबल फंक्शन इसका मतलब घया कि एफ डिफ्रेंटिपर्सेंट इसका जबाए इसका उल्टा हो सकता है कि every continuous function is differentiable जो function continuous होगा क्या जरूरी है वो differentiable होगा इसको हम समझते हैं जड़ा एक graph के जरूँ देखे ये हमारे पास y is equal to more x मोडूलस फंक्शन हमेशा डिफरेंशेबल होता है तो जो यह है इस सुरी इस कंटिनुस जो मोडूलस फंक्शन होता है वो ओल्वेस कंटिनुस होता है इस यहां पर देखे y equal to more x इस continuous इस फंक्शन है बट आर्ट इस इस नोट डिफ्रेंशेवल at x is equal to 0 x equal to 0 पर function डिफ्रेंशेवल नहीं है आप इसकी left hand derivative और right hand derivative निकाल के देख सकते हैं अभी निकालेंगे फिलाब में समझा रहा हूँ आपको लेकिन डिफ्रेंशेवल का मतलब यह हुआ कि 0 पर इस function का tangent exist करेगा जहां से देखना tangent कहां पर exist करता है जहां पर curve होता है वहां पर ही tangent आएगा यह point पर tangent यह point पर tangent यह point पर tangent तो इस function है यह continuous भी है वो डिफ्रेंशेवल भी है लेकिन अगर मैं यहां पर आऊँ तो इस point पर tangent का slope मतलब इस point पर tangent possible ही नहीं है क्या बनाओगे आप पता है tangent आपनाने कोईश करोगे इस point से touch होने वाली line में मैंने एक यह बनाई एक यह बनाई एक यह बनाई मैं infinite lines में draw कर सकता हूँ जो इस point को touch करेंगी तो क्या वो सभी tangent होगी क्योंकि tangent किसी भी point पर सिर्फ एक ही होती है एक से जागा नहीं हो सकती तो यहां पर किस जीरो एक सिक्वल टू जीरो पर मोड लस फंक्शन डिफ्रेंशेबल नहीं है अभी हम चैक करेंगी यह सिर्फ मैं समझाने के लिए आपको बता रहा हूं तो यहां से एक नोट निकल के आता है नमबर एप ओल डिफ्रेंशेबल फंक्शन और जितने भी दिफ्रेंशेबल फंक्शन है वो गंतिनुवस होंगे तो बट ओल गंतिनुवस फंक्शन और नोट आर नोट तो यह दो नोट है हमारे पास जितने भी फंक्शन डिफ्रेंशेबल हो गंटिनुऊस होंगे जिदने फंक्शन पंटिवस फंक्शन डिफ्रेंशेबल नहीं होते एक सोटा सा एक्जामपर में आपको मोड लस्का बताया है तो जब कभी भी आपको पता हो कि फंक्शन डिफ्रेंशियेबल है तो ग्यारेट लिख सकते हो हैंस फंक्शन इस कंटीनियूस एक चीज़ा आपको और समिनाना चाहूंगा ग्राफिकली कि यहां से लेकर के यहां तक फंक्शन कंटीनियूस है लेकिन जैसे ही यह वाला कोई आता है मतलब जहां पर हमारी चोंच बन जाती है इस टाइप का कोर्णर बन जाता है अ ऐसे तो वहां पर function continuous नहीं होता है क्योंकि यहां पर भी टेंजेंट बनेगी यहां पर शारी टेंजेंट बनेगे लेकिन जैसे इस point पर आँगा तो इस point पर काफी सारी बन जाएगी जो की पॉसिबल नहीं है किसी भी कारवका सिर्फ एक पॉइंट पर एक ही टैंजेंट होती है एक सीध ज्यादा टैंजेंट नहीं हो सकती तो कुछ बिला करके डिफ्रेंशेशन के अवतापाटी इस निफ्रेंशेशन कि इस सलोप टैंजेंट एड़ पॉइंट इस कोईट पर हम इस प्रिप्रेंश बीटी चेक करते हैं वह उसकूइट पर हमी में क्या देगा टैंजेंट की स्लोप देगा अभी नेक्स सेप्टर में हम यही डेरिवेटी बोथ हार एक्वल आपकुछ कुछन डिस्कस करके इस पॉइंट पर कि एंसरीटी 5.2 एक्साइज में हमारे पाद दो ही कोश्चन नाइन और टैन नाइन पॉश्चन और टैन को तल डिफ्रेंशिविटी चेप करने के लिए हैं बाकि हम इसके कुछ कोश्चन एक्स्ट्रा एक्जाम्पलर और कुछ हैं बुक्स से हमारा काम नहीं चलेगा फिलाल में दो पॉश्चन डिस्ट्राइब कोश्चन नाइन 5.2 पूश्चन एक गीवन वाइफ एक्स इस इकल तो मौड ऑफ एक्स माइनस वन सब्सक्राइब करने तो मैंने आपको बताता दो पॉइंट है और राइट हैं डेरिवेटिव निकालेंगे सबसे पहले हैं लैफ हैं डेरिवेटिव एक्स इकल तो वन देखिए फॉर्मुला देखिए हैं पर लिमिट एच टेंस तो जीरू मतलब एलेक्ट डी जो हम निका लीमिट हैं लिमिट एंइस टू जीरो एफ़ ल मायनस माइनस एफ़ ऑन अपोल मैनस यह गारू आक्नेम इक सबस्क्राइब सबसे पहले आप डेफिनेशन लिखेंगे एक समय देखेंगे एक सबसे पहले आप डेफिनेशन लिखेंगे अब यहां पर आप देखिए वन में चोड़ों गहीं तो यहां पर बैल्यू पूट ओगी क्यांगी वैशे है यहांसे यहां पर डीए है तो चैसे थे एक सबनां जाएगा जीरो फो बन माइनस बन अब जिए हम से देखिए यहां से बन केंसी रोग है यह जीरो होगा माइनस माइनस प्लस है यह आया माइनस वन तो जो हमारे पास लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव है यह माइनस बन आय अगर हम इसको यह भी लिखते हैं all एफ डैस बन भी लिख सकते हैं आप हम निकालेंगे राइट हैंड डेरिवेटिव लिमिट एच टेंस टू जीरो एफ बन प्लस एच माइनस एफ बन अपोर एच जिसन क्या होते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव तो जो आर एच भी हमारे पास निकल के आएगा लिमिट एच टेंस टू जीरो यह वैजुव है बन प्लस है बन में कुस्ट प्लस करोगे तो बन से बड़ा ही आएगा यह वैजुव यहां पर ड़लेगी प्रिया आएगा हमारा वन प्लस एच माइनस बन और एफ बन की वैल्यू वह भी यहां से निकल के आएगी जीरो तो right hand derivative हमारा 1 आया और left hand derivative हमारा क्या आया minus 1 तो it means since left hand derivative is node equal to right hand derivative therefore fx is node differentiable at x is equal to 1 similarly आप चेक करेंगे x is equal to 2 same ऐसे ही आप x is equal to 2 left hand derivative और right hand derivative मिकालोगे तो वो अगर equal आता है तो function हमारा differentiable है और equal नहीं आता है तो function differentiable नहीं है मैं आपको graphically समझाना चाहता हूँ एक बाद यहाँ आपको आपको अगर हम graphically से देखें इसे वीडियो को पोज करके आप नोट जरूर कर लीजिए थोड़ा ग्राफिकली समझते रहेंगे ग्राफ से कैसे होता है क्योंकि जब नेक्स एक्टर पढ़ेंगे हम इसलिए थोड़ा सा इसको समझते भी चलें देखिए ग्राफ अगर हम इसका बनाएं आपने 11 प्लास में बनाया होगा सब्कुर्स तूस्ट लिए ने पार्ट लएए इससे मत बनाला साइट रहा है स्युआ ने समय अधाने की प्रोश्रीन कि इस ऐसा घुर लिए यह फोड़ गलती काफी बनाएं लिए तो देखिया पर अगर चेक करेंगे तो यहां पर काफी सारी कोई नहीं नहीं है और आप यहां पर यहां पर कोई भी हमारे पास यहां पर कोई भी हमारे पास इस तरह की स्क्राइशन नहीं है तो यह पर हमारा फॉंक्शन डिफ्रेंशियबल आएगा हलाकि यह नहीं पूछा है यह मैंने गलती से लिखते हैं कोई बात नहीं अब चैट कर सकते हूं एक्षिपल टूपर फंक्शन डिफ्रेंशियबल जरूर आएगा फिलाल नेक्स्ट कोशन देख अब को ज्यान होगा हमने यह कोश्टन किया था इस नहीं होता है तो फॉंक्शन नहीं होता है वह दिफ्रेंशियबल की नहीं होता है है तो जब फंक्शन कंटीनियस ही नहीं है तो डिफेंशियबल कैसे हो जाएगा हाला कि यह लिंक मैं आपको बनाया लेकिन हमें चैक करेंगे सबसे पहले हम निकालेंगे लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव एल एफ डैस तू लिमिट है एच टेंस टू जीरो कि एफ तू माइनस एच माइनस एफ टू अपॉन माइनस एच लिमिट है टेंस टू जीरो टू माइनस एच आएगा आपका ग्रेटेस्ट इंपीजर ऑफ तू माइनस एच यह को तो माइनस गाने पहले भी आपको श्मजाया था यह जो प्रेक्ट है यह बन आएगा यह आएगा माइनस टू अपोंट माइनस एच यह बन क्यों आया लिए टू माइनस एच जब तो में से कुछ माइनस करोगा तो यह वन पोइंट सम्थिंग आएगा सब्सक्राइब यह जो है हमारे पास पोजेटीव होता है और यह पास रखनी हमारे पास कितनी आगी है वन लिमिट एच टैंड स्टू जीरो बनाकॉल एच लिया हमारे पास आया नोट डिफाइन बनाकॉल जीरो इस लोट डिफाइन इन्फाइन अब हम यहां पर निकालते हैं इसके राइट हैं टेरी विटेव आरेच भी यह होना आप डेस टूप ओंगला हमारे पास होता है एफ टू प्लस एच माइनस एफ टू अपोन एच लिमिट एच टैंस टू जीरो यह आएगा टू प्लस एच माइनस टू अपोन एच अब यहां पर ध्यान से देखना यह तो तू आएगा हमारे पास तू आएगा टू प्लस एच माइनस तक इसकी वैल्यू तू ही रहेगी है तो तू माइनस टू जीरो और जीरो पोनेच जीरो तो लेफ हैंड डेरिवेटिव कि टू इस नोट इपल टू राइट हैंड डेरिवेटिव तो एफ एफ एस इस नोट इस नोट डिफ्रेंशिएबल एट इस दिवर्डू तो अभी हमारे पास से अड़ी में दोड़ी कोश्चन थे और अब हमारी क्लास आज यहीं खतम होती है जो हमने नेक्स्ट क्लास होगी उसमें भी अभी हम यहीं टोपिक डिसक्स करेंगा डिफ्रेंश अबिटी इसके और अच्छे से क्लियर हो जाए फिला एंसी आड़ी में हमारे पास दो कुश्चन थे कोश्चन नबर नाइन और कोश्चन नबर टैन जो कम्पलीट हो चुकी है तो अब आप इस क्लास को जहां से देखिए नोट्स बनाईए इन दोनों कुश्चन को जहां से करिए इनके फ